हैं हम epson में एल बत्तीस पचास से बत्तीस साठ में क्या फंक्शन इंप्रूव किया गया है। सबसे पहला इसका इंटरफेस चेंज है, एलसीडी है, और इसमें हम कॉपी मोड में जाने के बाद इसमें हम 99 कॉपी तक एक बार में कर सकते हैं। ये देखिए 99 आ चुका है, ठीक है। अब 99 हमें नहीं, ये फीचर तो एक है, उसके बाद और भी फीचर देखना है तो हमें ओके पे क्लिक करना है। और सबसे पहला डेंसिटी, डेंसिटी यानी कि लाइट और डार्क इसमें कर सकते हैं, जो कि इंकजेट में काफ़ी यूजफुल होगा, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, इसमें पेपर सेटिंग भी है, उसके बाद रिड्यूज इनलार्ज भी है, और कस्टम साइज। कस्टम साइज क्या होता है कि आपको फोटोकॉपी करना है, छोटा कोई आईडी कार्ड छोटा है वो मतलब पढ़ नहीं पा रहे तो उसको बड़ा करके करना है, तो यहाँ से आप ऐसे इंक्रीज करके जैसे 100 से ऊपर आप जितना भी जाएंगे तो यहाँ से आपका ये आपका जो दिख रहा है ये आपका बड़ा होता जाएगा और 100 से नीचे छोटा होता जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं डेंसिटी हो गया मेरा, रिड्यूज इनलार्ज हो गया। उसके बाद आईडी कार्ड कॉपी है। आईडी कार्ड कॉपी में क्या है कि आप दो बार स्कैन करेंगे और साथ में एक साथ प्रिंट निकल जाएगा, आपको पेज पलटने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद आईडी कार्ड के बाद ये सिंगल पेज, यहाँ पे प्रिंट क्वालिटी भी होता है। प्रिंट क्वालिटी आपको कैसा चाहिए, स्टैंडर्ड चाहिए, बेस्ट चाहिए, तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। हाई चाहिए, स्टैंडर्ड चाहिए, तो अभी तो हमें स्टैंडर्ड चाहिए, स्टैंडर्ड पे हम क्लिक करते हैं तो ये सारे फीचर आपके बढ़ चुके हैं फोटो कॉपी में, ठीक है। इतना सारा फीचर बढ़ चुका है। बॉर्डरलेस कॉपी करना है तो बॉर्डरलेस कॉपी का भी आपका ऑप्शन आ गया है, बॉर्डरलेस कॉपी का भी ऑप्शन आ गया है, देख सकते हैं। बॉर्डरलेस कॉपी है, आईडी कार्ड कॉपी है, क्वालिटी है, मल्टी पेज है, आईडी कार्ड कॉपी सेटिंग है, ये कस्टम कस्टम साइज यानी रिड्यूज इनलार्ज का ऑप्शन है, ए, सारा पेपर सेटिंग है, डेंसिटी है, लाइट डार्क करने का ऑप्शन है। तो इसमें आप बहुत सारा सेटिंग को इम्प्रूव किया गया है। तो यदि आप epson का प्रिंटर लेना चाहते हैं, वो भी वाईफाई का प्रिंटर लेना चाहते हैं, तो आपके लिए आज के डेट में बत्तीस पचास से अच्छा बत्तीस साठ है। बत्तीस साठ में आपको यूज करने में काफ़ी आराम फील होगा, क्योंकि इसमें फंक्शन इतना इंक्रीज कर दिया है कस्टमर को ध्यान में रख के कि आगे आपको तकलीफ नहीं आने वाला है।